अब हम question number 3 कर रहे हैं पहला और दूसरा आपके हम अपने आप से करो जित्ते बने बता है उसके आगे से और अब हम question number 3 करने जाने हैं देखो first question क्या है इसमें के का मान ग्याद कीजिए जबकि निमलिकित स्थितियों में से प्रतेक स्थिति बे एक्स मानस वन पी एक्स का एक गुरंखंड हो तो देखो first question है पी एक्स का मान दिया हुआ है पी एक्स बराबर एक्स स्क्वार प्लेस एक्स प्लेस के यह दिया हुआ है तो यह कह रहा है कि जी एक्स का मान हमें कितना दिया हुआ है एक्स माइनस वन जी एक्स बराबर दिया हुआ है और जी एक्स दिया हुआ हमें सवाल में एक्स माइनस वन तो एक्स माइनस वन यानि जी एक्स पी एक्स का एक गुरंखंडों का जब एक्स माइनस वन एक्स माइनस वन बराबर जीर एक्सक्काईए प्लेस एक्स प्लेस के का गुरंखंड है तो पी यानि एक्स ब्राबर अगर हम बन रखे पी न कमान किसके बराबर होना चाहिए जीरो के बराबर तो एक्स-1 पी एक्स का ये गुरणखंड है तो P1 का मान कितना होना चाहिए 0 अब इसमें X की जगह है क्या कहते वन रखकर देखेंगे यह ना हमारा PLEASK बराबर 0 होना चाहिए जब X का मान कितना हो हूँ 1 ठीक है तो P1 हमारा के यह तो PX है तो P1 देखो हमारा कितना हो जाएगा X की जगह पे ये रखते जाओ 1 square plus 1 plus K बराबर 0 तो 1 का square कितना होता है 1 plus 1 plus K बराबर 0 यादि 2 plus K बराबर 0 और K का मान कितना निकल के आया 2 को इदर ले जाओ मैनस 2 आथा K का मान कितना हो गया मैनस 2 तो के का मान भी पूचा है सवाल में, इस तरह से करने है यह को सरण, जैसे सेकिंड वाला देखो इसमें, बाकि आप अपने हाँ करने हैं, सेकिंड वाला है, P x कमान 2 x square q x प्लेस ऐंडर 2 ये दिया हुआ है तो x-1 इसका इक ग्रणखंड है तो P1 कितना हो जागा P1 बराबर 2 यहां पे x की जग़े हम कितना रख दे 1 का स्क्या प्लेस k-1 प्लेस ऐंडर 2 और इसका मान कितना होना चाहिए 0 होना चाहिए दो और बन का स्कुरार बन ही होता है, यह दो के बराबर हो गया, प्लस के प्लस रूट टू बराबर जीरो, यह जीरो के बराबर होगा, यह के बराबर के प्लस टू प्लस रूट टू बराबर जीरो, और के बराबर हमारा आजाएगा, इसको माइनस के इदर ले जाओ, माइनस 2 minus root 2 या के कमान क्या जाएगा minus बहार ले लो तो 2 plus root 2 ऐसे करके निकालना है के कमान इस तरह से करने है यह second question ठीक है तीसरा और चौथा इसका दूस्ट प्रस्न का तीसरा चौथा अपने आप करोगे अब इसके आप देखेंगे हम चौथा कुष्ण देखो चौथा कुष्ण क्या है गुरंखंड ग्याद कीजिए चार प्रस्नेस में 12 x square minus 7 x plus 1 तो 8 में भी आप गुरंखंड निकालना सीख चुके हो second है 2 x square plus 7 x plus 3 तो 4 में से मैं 2 पर आती हूँ बाकी के 2 अपने आप करो गया देखो 12 x square minus 7 x plus 1 इसके हमें गुरंखंड करने हैं 12 x square minus 7 x plus 1 तो हमें इसके गुरंखंड करने हैं तो यहाँ पर देखो x square का गुरंखंड क्या है 12 और इसका बन तो हम इसके रफ में ऐसे फैक्टर करेंगी बराबर 12 इन दोनों के गुरा करो अब 12 के गुरंखंड करो 3 गुरा 4 तीन चौक इतना होता है 12 यह 6 गुरा 2 यह भी होता है 12 के बराबर अब देखो 3 और 4 को अगर हम जोर दे तो किसके बराबर आजाएगा 7 के बराबर तो हम इसको इस तरह से गुरंखंड करते हैं यह बीच वाले थैक्टर के बराबर आजाएगा देखो कैसे लिखेंगे 12 स्क्वार माइनस साथ को क्या लिख सकते तीन प्लेस चार ब्रैकेट के बाहा एक्स लगाओ ऐसे करते हैं तो 12 x square minus, अब बिल माइनस अठाओ, 3 x minus, ये plus minus minus हो जाएगा, 4 x plus 1, अब एक बार इन दोनों खुलो और इन दोनों खुलो, ऐसे करने हो, इन दोनों में common क्या है, तीन और x भी common है, तो 3 x हम bracket के भाहा लेंगे, 3 चोप 12, divide कर लिया, x square में से 1 x भाहर आगया, minus, यहां क्या बच्चा 1, इसमें से minus 1 common ले लो, तो minus common ले लिया, तो 4 x ये minus इसका भाहर आगया, और ये plus minus minus 1, तो देखो हमारे गुरंखन के आएंगे, 3 x, 4 x minus 1 को फिर common ले लो, इसको common ले लिया, और दूसरा बच्चा हमारा 3 x minus 1, बस ये ये x के ग करना है, अब एक प्रसन और करा देती हूं, उसमें से मैं, सारी important है, लेकिन second question और करो, और बाकी तीसरा चौथा अपने आप करोगे, देखो second question क्या है, 2 x square plus 7 x plus 3, इसको और करना है, तो 2 और 3 के हम यार अपने गुरंखन करेंगे, कितने हो गए, 6, ठीक है, और 6 में अगर एक से गोड़ा करेंगे, तब भी भी कितना आएगा, 6, लेकिन 6 में अगर एक डोर दे तो कितना आजाएगा, 7, तो देखो हम इसको कैसे लिखेंगे, 2 x square plus 6 x plus x plus 3, ऐसे लिख सकते हैं, लिख सकते हैं, अब इसको हमने, क्या कहते हैं, फैक्टर में तोड लिया, इसको, 7 x ह बीच वाले के ही हम फैक्टर करते हैं, तो अब इसमें से देखो, 2 और 6, इन दोनों में से common क्या है, 2, 7 में आ जाएगा, x, यहां ब्रैकिट में क्या बच्चा, x, और यहां कितना बच्चा, 3, x plus 1 में कुछ common नहीं है, तो 1 लेते हैं, तो x plus 3, अब देखो क्या है, x plus 3, x plus 3 इन दोनों में common है, तो x plus 3 एक ब्रैकिट में आ गया, और दूसरे में कितना आया, 2 x plus 1, यह इसका answer है, यह इसके गुरणखंड होए, इस तरह से हमें इसके गुरणखंड करने हैं, ठीक है, बाकी तीसरा और चौथा यह वाला ठ्राल रखोर्ट, यह वाला कुस्चन, तीसर